Sidharth Shukla एक्टर तो अच्छे थे ही, स्टार बन चुके थे वो, लेकिन लड़कियों के बीच भी स्टार थे और लड़कियों के मामले में अगर बात करें तो कई लड़कियों से उनकी दोस्ती रही है, उनका रिलेशनशिप रहा है। सिद्धार्थ अक्सर अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी चर्चाओं में रहे हैं और आज के इस एपिसोड में मैं आपको उन्हीं एक्ट्रेसेस का नाम बताऊंगी जो एक टाइम पर सिद्धार्थ की ज़िंदगी का हिस्सा रह चुकी थी। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है एक्ट्रेस शेफाली जरीवाला का, कांटा लगा गर्ल। जी हाँ, शेफाली जरीवाला ने खुद bigg boss के घर में बताया था कि सिद्धार्थ शुक्ला को वो तब डेट करती थी जब सिद्धार्थ शुक्ला को कोई नहीं जानता था। सिद्धार्थ शुक्ला मॉडलिंग कर रहे थे, स्ट्रगलर थे वो एक तरह से। ये बात 2003-2004 की है। तब शेफाली ने उन्हें डेढ़ साल के लिए डेट किया था। इसके बाद शेफाली ने हरमीत, जो कि मीत ब्रदर्स से हैं, उनके साथ शादी कर ली और उनसे शादी करने के ही कुछ सालों बाद उनसे भी उनका रिश्ता टूट गया। इस लिस्ट में दूसरा नाम है एक्ट्रेस दृष्टि धामी का। मधुबाला और दिल मिल गए जैसे सीरियल्स में दृष्टि धामी काम कर चुकी है। कहा जाता है कि 2012-13 के आसपास सिद्धार्थ शुक्ला दृष्टि धामी के साथ रिलेशनशिप में थे। दोनों झलक दिखला जा का हिस्सा थे और वहीं पर इन दोनों की नजदीकियां बढ़ी। हालांकि कुछ महीनों बाद इनका रिश्ता टूट गया। लिस्ट में तीसरा नाम है एक्ट्रेस शिल्पा शिंदे का। शिल्पा शिंदे जिस वक्त इंडस्ट्री में अच्छा काम कर रही थी, माइका नाम का वो सीरियल कर रही थी, तब शिल्पा ने खुद bigg boss के घर में बताया कि वो सिद्धार्थ शुक्ला को डेट कर रही थी और सिद्धार्थ के साथ उनका रिश्ता जब तक अच्छा चला तब तक अच्छा चला, लेकिन बाद में सिद्धार्थ कुछ ज़्यादा ही उनके लिए पॉजिटिव थे और जब रिश्ता टूटा तब मारपीट जैसी स्थिति भी हुई थी। शिल्पा ने सिद्धार्थ के खिलाफ पुलिस कंप्लेंट कर दी थी। इस लिस्ट में चौथा नाम है एक्ट्रेस आकांक्षा पुरी का। आकांक्षा पुरी पारस के साथ डेट कर रही थी और तभी सिद्धार्थ शुक्ला और पारस दोनों अच्छे दोस्त थे, तो आकांक्षा की सिद्धार्थ से तभी मुलाकात हुई और यही वो टाइम था जब आकांक्षा और सिद्धार्थ दोनों एक साथ कई बार स्पॉट हुए और तब उनके अफेयर की खबरें सामने आई। हालांकि आकांक्षा ने इस बात से डिनाई किया और उनका कहना है कि इन अफवाहों के कारण उनके और पारस के रिश्ते में भी प्रॉब्लम आ गई थी। इस लिस्ट में पांचवा नाम है एक्ट्रेस स्मिता बंसल का। स्मिता बंसल के साथ सिद्धार्थ शुक्ला ने बालिका वधू जैसे सीरियल में काम किया था और तब दोनों की दुबई में घूमने की पिक्चर्स काफी वायरल हुई थी और तभी दोनों के अफेयर की खबरें आई थी। हालांकि दोनों ने हमेशा इन अफेयर्स की बातों का खंडन ही किया है। इस लिस्ट में छठा नाम है एक्ट्रेस रश्मि देसाई का। रश्मि देसाई के साथ 2017 में दिल से दिल तक शो में नजर आए थे सिद्धार्थ शुक्ला और तभी एक दूसरे से नज़दीकियां बढ़ी थी। कहा गया कि रश्मि देसाई सिद्धार्थ की कंपनी को काफ़ी इंजॉय करती है और दोनों की अच्छी जमती भी थी, अक्सर घंटों बातें किया करते थे। लेकिन इस सीरियल के बीच ही दोनों के बीच ऐसा झगड़ा हुआ कि रश्मि और सिद्धार्थ जब bigg boss के घर में भी आमने सामने आए तो वो एक दूसरे के खिलाफ ही रहे और रश्मि ने एक टाइम पर ये तक कह दिया था कि ये मर भी रहा होगा तो मैं इसे पानी ना दूं। हालांकि सिद्धार्थ की death के बाद रश्मि देसाई उन चंद एक्टर्स में से एक थी जो सबसे पहले सिद्धार्थ की मदर को संभालने के लिए गई थी उनके घर। इस लिस्ट में सातवां नाम है एक्ट्रेस तनीषा मुखर्जी का। जी हाँ, एक टाइम ऐसा भी था जब तनीषा के साथ भी सिद्धार्थ शुक्ला के अफेयर की खबरें आई। दोनों को एक साथ मुंबई में कई बार स्पॉट किया गया और यही वो टाइम था जब इन दोनों के डेटिंग की खबरें आई थी। हालांकि कुछ समय बाद ये रिश्ता भी कहीं बिखर गया और अभी bigg boss के शो के बाद सिद्धार्थ शुक्ला Shehnaaz gill के साथ थे और Shehnaaz के साथ उनका रिश्ता एक नेक्स्ट लेवल पर जा पाता, उससे पहले ही ये हादसा हो गया जिसने सब कुछ तहस नहस कर दिया।